Hello students, welcome back to the channel. So इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं एग्जाम्पल्स के बारे में जो कि हमें कन्वेक्स मिरर के दिए हुए हैं। सो, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं एग्जाम्पल 10.1 की, so a convex mirror used for rear view on an automobile has a radius of curvature of 3 meters. If a, if a bus is located at 5 meter from this mirror, find the position, nature and size of the image. अब सबसे पहले तो आपको जानने की जरूरत है कि ये पोजीशन, नेचर और साइज का मतलब होता क्या है। पोजीशन का मतलब होता है कि जो इमेज है वो मिरर के फ्रंट में बनी है या बैक में बनी है, ठीक है। तो जब भी आपसे पूछा होगा पोजीशन, आपने मेंशन करना है that the image is formed dash metres और dash centimetres in front of the mirror और बिहाइंड द मिरर, ठीक है। आप लोगों को ये लिखना है जब भी पोजीशन के बारे में बात होती है। नेचर के बारे में जब भी बात होगी तो नेचर मतलब रियल एंड इन्वर्टेड या फिर वर्चुअल एंड इरेक्ट। तो आपको ये मेंशन करना है वहाँ पे कि जो नेचर है वो रियल एंड इन्वर्टेड है या फिर वर्चुअल एंड इरेक्ट है। सो आपको पता लग जाएगा अगर आपका वी जो है वो नेगेटिव में आ रहा है, दैट मीन्स कि it is real and inverted. अगर आपका वी पॉजिटिव आ रहा है that means it is virtual and erect. इसके बाद आता है आपका size of the image. Size of the image का मतलब होता है, इसके दो मतलब होते हैं, या तो होगा इसका मतलब मैग्निफिकेशन या फिर इसका मतलब होगा height of the image. In most cases, किसी किसी केस में हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट भी पूछ लेते हैं, बट 90% केसेस में आपसे हाइट ऑफ द इमेज ही पूछी जाएगी, ठीक है। तो साइज का मतलब दो होता है, एक होता है या तो आपका हाइट ऑफ द इमेज या फिर मैग्निफिकेशन। अब कैसे पता चलेगा कि हमें मैग्निफिकेशन निकालनी है या फिर हाइट ऑफ द इमेज? अगर आपको हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दी होगी तो आपको निकालना है हाइट ऑफ इमेज। अगर आपको ऑब्जेक्ट की हाइट नहीं दी होगी तो आपको निकालनी है सिर्फ और सिर्फ मैग्निफिकेशन, ठीक है। अगर हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया है तो हमें क्या निकालना है, हाइट ऑफ इमेज। अगर हमें हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट नहीं दिया तो हमें निकालना है सिर्फ और सिर्फ मैग्निफिकेशन, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं हम हमारे फर्स्ट एग्जाम्पल से। अ कॉन्वेक्स मिरर, ये अभी मैंने जो क्वेश्चन है ये पढ़ लिया, आप लोगों ने भी देख लिया क्या है ये। अब देखते हैं हमें गिवन क्या क्या दिया हुआ है। गिवन की अगर हम बात करें तो हमें दिया है radius of curvature that is 3 metres. Then इसके बाद हमें दिया हुआ है ऑब्जेक्ट हाइट, ये कितनी दी हुई है, माइनस फाइव मीटर्स। वाई माइनस, क्योंकि अभी अभी हमने पढ़ा था साइन, जो हमारा साइन कन्वेंशन है, न्यू कार्टेशियन साइन कन्वेंशन, उसमें हमने पढ़ा कि जितने भी इंसिडेंट रेज, रेज हैं वो सारी की सारी लेफ्ट हैंड साइड से आएँगी। और साथ के साथ हमने ये भी पढ़ा कि लेफ्ट हैंड साइड के सारे ही डिस्टेंसेस जो हैं वो नेगेटिव होंगे, ठीक है। तो इसलिए u is always negative, ठीक है। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इज ऑलवेज नेगेटिव, कभी भी गलती से भी यहाँ पे पॉजिटिव नहीं लिख देना। और ये जो न्यूमेरिकल्स है ना, इसमें सिर्फ पॉजिटिव और नेगेटिव का ही खेल है।
अगर आपको पॉजिटिव नेगेटिव समझ में आ गया तो आपके सॉल्यूशंस बहुत अच्छे निकल के आएँगे, आपको न्यूमेरिकल से डर नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपको पॉजिटिव नेगेटिव समझ में नहीं आया तो आपसे ये न्यूमेरिकल्स नहीं होने वाले। एंड मैं इतना आप लोगों को बता रहा हूँ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से this chapter is very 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 important. इसके रे डायग्राम्स एंड न्यूमेरिकल्स डेफिनेटली आते हैं, इसका थ्योरेटिकल पार्ट आए ना आए नहीं पता होता, लेकिन इसका, इसके न्यूमेरिकल्स एंड रे डायग्राम्स तो डेफिनेटली आते हैं, and that worth at least 5 marks, at least. And मेरा ये मानना है, एंड जितने भी स्टूडेंट्स अच्छे से यहाँ से पढ़ के गए हैं उनका भी ये मानना है, ये 5 मार्क्स जो है ना आपके, मिनिमम बता रहा हूँ, ये मिनिमम, ये 5 से लेके 8 मार्क्स भी हो सकता है। ओके, सो मिनिमम आपको बता रहा हूँ, अगर आपने ये वाला चैप्टर में सिर्फ रे डायग्राम्स एंड न्यूमेरिकल्स अच्छे से समझ लिए तो आपके 8 मार्क्स आर डन। फ्री के मार्क्स हैं, फ्री के। सिर्फ एक बार पढ़ना है, सिर्फ एक बार अच्छे से समझना है। एक बार अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया, एक बार अगर आपको फॉर्मूला बनाना आ गया, एक बार आपको रे डायग्राम बनाना आ गया अच्छे से, दैट्स इनफ, आपको पूरी जिंदगी याद रह सकते हैं। ठीक है, सो ध्यान से करना है ये पॉजिटिव नेगेटिव जो साइन, जो हमारे पास साइन कन्वेंशंस हैं उन्हें अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से याद करना है, रे डायग्राम्स को अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से याद करना है। रे डायग्राम्स और अगर आपने साइन कन्वेंशंस कर लिए then numerical is you know just a cup of tea for you. ठीक है, आप कभी भी ये नहीं बोलोगे कि मुझे समझ में नहीं आया न्यूमेरिकल्स। आपको सिर्फ रे डायग्राम समझने हैं, जो वो टेबल किया है वो समझना है एंड साइन कन्वेंशन समझने हैं, दैट्स इट। अगर आपको टेबल भी कोई इतना जरूरी नहीं है, अगर आपको साइन कन्वेंशन समझ में आ गया, अगर आपको साइन कन्वेंशन समझ में आ गया एंड रे डायग्राम्स अगर आपके टिप में है, then आपको जरूरत ही नहीं है न्यूमेरिकल्स को बार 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 करने की। एक बार करो, सॉलिड वे से करो एंड आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ऑब्जेक्ट साइज हमें भी पता चल गया था, हाइट इमेज पता नहीं है हमें, हाइट ऑफ द इमेज भी नहीं हमें पता, इमेज डिस्टेंस भी हमें नहीं पता। ठीक है, सो अब अगर हम बात करें यहाँ पे height of the image, so height of image हमें निकालने की जरूरत है? नो, हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट तो दिया ही नहीं, तो हम हाइट ऑफ इमेज कैसे निकाल लेंगे? ठीक है, तो पॉसिबल ही नहीं है। सो हाइट ऑफ इमेज तो हमें नहीं निकालनी, ये तो हम यहीं पे क्रॉस कर देते हैं। ओके जी, देन इसके बाद हमें निकालना है फोकल लेंथ। वाई? क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला क्या है, one upon V plus one upon U is equal to one upon F. अब वन अपॉन एफ, यू की वैल्यू तो हमें दी हुई है, एफ की वैल्यू तो नहीं दी हुई, एफ की वैल्यू हमें निकालनी आती है, लेकिन क्या होती है, F is equal to R by two. ठीक है, अभी अभी हमने लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था ये।
ओके, सो हम निकालेंगे आर बाई टू, are हमारे पास है थ्री डिवाइडेड बाई टू किया हमने, पॉजिटिव यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। पॉजिटिव क्यों लिखा हुआ है आर? क्योंकि ये कन्वेक्स मिरर है। कन्वेक्स मिरर का एफ किस साइड होता है? राइट हैंड साइड, ठीक है। तो आर जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो भी किधर होगा? Right hand side. Right hand side के सारे के सारे डिस्टेंसेस पॉजिटिव, तो ये हमने लिख दिया पॉजिटिव। ये हमारे पास आया माइन, पॉजिटिव 1.5 मीटर्स। अब हम फॉर्मूला लगाएँगे one upon V plus one upon U gives you one upon F. फॉर्मूले में हम पुट करेंगे वैल्यूज। सबसे पहले तो हमें, हमने क्या किया, हमने वन अपॉन we निकालना है। सो इसको हमने सेपरेट कर लिया। यहाँ पे वन अपॉन we निकालना है, सो ये तो एज इट इज रहेगा, ये यहाँ पे जाके माइनस हो जाएगा, तो ये यहाँ पे जाके माइनस हो गया। इसके बाद हमने वैल्यूज पुट कर दी, वन अपॉन एफ की जगह हमने वैल्यू डाल दी है यहाँ पे one upon one five zero जो यहाँ पे निकाली थी। Then इसके बाद यू की वैल्यू जो है वो हमने यहाँ पे लिख ली माइनस फाइव, दोनों का एलसीएम निकाला, एलसीएम कितना आया सेवन पॉइंट फाइव, यहाँ पे कितना आया फाइव, इधर कितना आया वन पॉइंट फाइव, दोनों को प्लस किया कितना आया six point five divided by seven point five. लेकिन अब हमने इसका रेसिप्रोकल कर लेना, क्योंकि ये वैल्यू तो किसकी आ रही है वन अपॉन we की, हमें निकालना क्या है वी, तो हमने इसको रेसिप्रोकेट किया तो हमारा आंसर क्या आया one point one five metres. So the image is 1.15 meters at the back of the mirror. ये आ गई हमारी पोजीशन। क्यों लिखा हमने बैक? क्योंकि पॉजिटिव में आंसर आ रहा है, यानी कि वो राइट हैंड साइड में होगा, तो ये हमारा पॉजिटिव में आ गया और ये बैक ऑफ द मिरर हो गया। अब कोई इमेज अगर राइट हैंड साइड में बन रही है तो उसका ऑब्वियस सा मतलब क्या है कि अगर हमसे पूछी है नेचर ऑफ द इमेज तो वो क्या होगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। अब साइज का पता करना है कि जो साइज है वो छोटा होगा या बड़ा होगा, तो हम क्या करेंगे, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लगाएँगे। अभी हम फिलहाल ये वाला फॉर्मूला नहीं लगा रहे हैं, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लगाएँगे माइनस we upon you, ठीक है। सो माइनस हमने एज इट इज यहाँ पे लिख दिया, वी हमने यहाँ पे लिख दिया 1.15 एंड you की वैल्यू क्या है माइनस फाइव मीटर्स, ठीक है। सो ये माइनस और ये माइनस कट के पॉजिटिव हो गए। जब हमने इन दोनों को सॉल्व किया तो हमारे पास आंसर आया 0.23, ठीक है। मैग्निफिकेशन की कोई भी यूनिट नहीं होती, मीटर सेंटीमीटर कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये मीटर से मीटर भी कट गया ना, ठीक है। सो मैग्निफिकेशन की कोई भी यूनिट नहीं होती है। अब देखो जो हमारी आ, अब क्या हुआ है, जब भी वन से वन से बिलो कोई भी वैल्यू होगी वो स्मॉलर होगी, वन से अबव कोई भी वैल्यू होगी तो वो लार्जर होगी। यहाँ पे जो वन है वो बेंचमार्क है, ठीक है। यहाँ पे आपको वन को देखना है कि वन से नीचे क्या है, वन से ऊपर क्या है। वन से नीचे कोई भी वैल्यू आएगी स्मॉलर, वन से ऊपर कोई भी वैल्यू आएगी तो इट इज लार्जर, ठीक है। सो ये था आपका फर्स्ट एग्जाम्पल। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So I will see you in the next one.